तुला राशि वालों को विदेशों से बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा, वहीं विदेश जाने का सपना भी आपका पूरा हो जाएगा। वहीं तुला राशि के जातकों को महीना कोई कुछ न कुछ देकर जाएगा, मान सम्मान, यश और प्रसिद्धि में वृद्धि होगी। कलाकारों के लिए विशेष रूप से ये सफलतादायक महीना रहेगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि और क्या क्या आपके इस महीने में आपके साथ होने वाला है, किन किन सावधानियों के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, तो इसके लिए आपको वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहना है। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ सितंबर माह का तुला राशि वालों का मासिक राशिफल। और सबसे पहले आ जाते हैं इस माह के कैलेंडर पर। तो 5 सितंबर को बाबा रामदेव मेला लगेगा। 6 सितंबर को हरतालिका तीज का पर्व सुहागिनें बड़ी धूमधाम से मनाएगी। 7 सितंबर को गणेश चतुर्थी का पर्व आ रहा है। 8 सितंबर को ऋषि पंचमी का पर्व मनाया जाएगा। वहीं 11 सितंबर को राधाष्टमी का पर्व बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। और इस दिन से लेकर श्राद्ध पक्ष की अष्टमी तक का समय होता है माँ लक्ष्मी के अष्टलक्ष्मी के प्रादुर्भाव का। और इस समय माँ लक्ष्मी की की गई पूजा आराधना स्थायी लक्ष्मी की प्राप्ति जरूर दिलवाती है। तो यदि आप माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो हर वर्ष की बात इस वर्ष भी हमारे साथ इस पूजा का हिस्सा बनिए। 14 सितंबर को जल झूलनी एकादशी मनाई जाएगी। 17 सितंबर को अनंत चतुर्दशी का पर्व बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। इस दिन भगवान अनंत की पूजा आराधना की जाती है और 17 सितंबर से ही श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाएगा। तो ये है इस माह का कैलेंडर। अब आते हैं ग्रहों की स्थिति पर कि इस माह ग्रहों की स्थिति में क्या फेरबदल होने वाला है। सूर्य जो कि ग्रहों के राजा है, वे वर्तमान में अपनी खुद की राशि सिंह में विराजमान है और 16 सितंबर को वे अपनी मित्र राशि कन्या में प्रवेश करेंगे। बुध ग्रह की बात करें जो कि इस माह दो बार राशि परिवर्तन करेंगे, अभी वक्री अवस्था में कर्क राशि में विराजमान है। 4 सितंबर को वे अपनी अतिमित्र राशि सिंह में मार्गी हो जाएंगे और 23 सितंबर को पुनः उच्च के होकर अपनी राशि कन्या में बैठेंगे। मंगल ग्रह की अगर बात करें तो इस पूरे माह वे अपनी समराशि मिथुन में विराजमान रहेंगे। गुरु ग्रह अपनी समराशि वृषभ में विराजमान रहेंगे। शुक्र ग्रह वर्तमान में अपनी नीच की राशि कन्या में विराजमान है और 18 सितंबर को वे अपनी खुद की राशि तुला में स्वग्रही हो जाएंगे। शनि ग्रह इस पूरे माह अपनी मूल त्रिकोण की राशि कुंभ में विराजमान रहेंगे। राहु और केतु अपनी समराशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये तो हुई इस माह के ग्रहों के राशि परिवर्तन की बात। और आप सभी को पता है कि इन्हीं राशि परिवर्तनों पर आधारित रहता है मासिक राशिफल।
तो सबसे पहले बिना कोई देर किए हुए शुरुआत कर देते हैं तुला राशि वालों के सितंबर माह के मासिक राशिफल की। और आपको ये बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी की बात करते हैं, जो कि हैं शुक्र। यहाँ पर मैं शुक्र की बात करूंगी तो 18 सितंबर तक आपको बहुत सावधानी के साथ ही आगे बढ़ना होगा, क्योंकि शुक्र नीच के होकर आपके ट्वेल्थ हाउस में बैठे हैं और यहाँ पर केतु के साथ जड़त्व योग भी बना रहे हैं। आपके राशि स्वामी का ट्वेल्थ हाउस में बैठकर नीच का होकर केतु के साथ जड़त्व योग बनाना आपके लिए इतना अच्छा नहीं है, कष्टदायी हो सकता है, स्ट्रगल वाला ये समय हो सकता है। अगर आप अपने लाइफ पार्टनर की तलाश कर रहे हैं तो इस समय बात नहीं बनने से निराशा उत्पन्न हो सकती है, पर तलाश जारी रही है, कोई ना कोई तो आपका लव वन आपको मिलेगा ही। भगवान ऊपर से जोड़े बनाकर धरती पर भेजता है, इसलिए निराश होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। इस समय जो भी डिसीजन लें सोच समझ कर लें। जो मैरिड व्यक्ति हैं उनके लिए ये समय थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करवा सकता है, इसीलिए आपको ऐसी गलतियां नहीं करनी है। अपने लाइफ पार्टनर के प्रति थोड़ा सा लॉयल रहें। यहाँ पर शुक्र आपके अष्टमेश भी हैं, जो कि यात्राओं में आपको नुकसान दिलवा सकता है। 18 सितंबर तक अगर हो सके तो लंबी दूरी की यात्रा को अवॉइड करें, कोई भी रिस्की काम में हाथ न डालें। पर 18 सितंबर के बाद शुक्र आपकी ही राशि यानी तुला राशि में मालव्य नामक महापुरुष योग बनाकर बैठेंगे, यानी स्वग्रही हो जाएंगे और शानदार परिणाम देंगे। यानी उससे पहले जो भी स्ट्रगल वाला समय था वो अब सफलता में बदल जाएगा, लाभ में बदल जाएगा। आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी इससे बढ़ेगा। इस समय निराशा सारी खत्म हो जाएगी, आप आशावादी दृष्टिकोण के साथ आगे बढ़ेंगे। इसीलिए जब विपरीत समय भी आए तब भी हमें निराश नहीं होना चाहिए। इस समय आपके काम फटाफट से होंगे, आपका लेवल और सर्कल बढ़ेगा, सामाजिक मान सम्मान में वृद्धि होगी और द्रुत गति से किए गए कार्यों का परिणाम भी आपके लिए सकारात्मक रहेगा। अब शुक्र चूंकि अष्टमेश हैं तो अब आप कोई भी यात्रा लंबी दूरी की तय कर सकते हैं। इस समय कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स भी आपकी हो सकती है जो कि उद्देश्यपूर्ण रहेगी, सफलतापूर्वक आप संपन्न कर पाएंगे। अचानक धन लाभ के भी योग आपके जीवन में बनते हुए दिखाई देंगे। तो शुक्र की अगर मैं बात करूं तो वो ओवरऑल आपके राशि स्वामी आपको बेहतर परिणामों से अवगत कराएंगे, पर 18 सितंबर के बाद।
अब आते हैं आपके द्वितीय भाव पर और आपके सप्तम स्थान पर, यानी सेकंड और सेवंथ हाउस पर। आपके सेकंड और सेवंथ हाउस के लॉर्ड हैं मंगल। मंगल पूरे माह अपनी सम राशि मिथुन में यानी आपके नाइन्थ हाउस में बैठेंगे। यहाँ पर मंगल आपको बेहतरीन परिणामों से अवगत कराएंगे, क्योंकि भाग्य स्थान त्रिकोण के अंदर जाकर मंगल विराजमान हो रहे हैं। धन स्थान का स्वामी अगर त्रिकोण में बैठ जाए तो वो बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। मंगल भी ऐसे ही कुछ रिजल्ट आपको दिलवाएंगे। टेक्निकल फील्ड, इंजीनियरिंग से संबंधित काम, मैकेनिकल काम आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे और ऐसे कार्यों में आपको बड़ी सफलता भी प्राप्त होगी। यहाँ पर आपको अपनी लाइफ पार्टनर का पूरा साथ और सहयोग भी मिलेगा, उनका मॉरल सपोर्ट रहेगा। इवन आप अपने विवाह से संबंधित, अगर विवाह के बाद आप अपने लाइफ पार्टनर का सपोर्ट लेते हैं तो इससे आपका भाग्य और उनका भाग्य जुड़ेगा और डेफिनेटली आपको और अधिक सफलता प्राप्त होगी। छोटी-छोटी बातों पर ईगो को ना लाएं, बस इस बात का ध्यान रखें। इस समय आपकी कोई खोई हुई वस्तु आपको पुनः प्राप्त हो जाएगी। घर में मांगलिक कार्यक्रम होंगे, कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा और आप अपनी बातों को प्रभावशाली रूप से लोगों के सामने रखेंगे, जिससे लोग आपकी बातों से प्रभावित होंगे। अब आते हैं आपके थर्ड और सिक्स्थ हाउस पर। आपके थर्ड और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड है गुरु। यहाँ पर गुरु आपके अष्टम में बैठे हैं, अच्छे नहीं बैठे हैं, क्योंकि गुरु एक सौम्य ग्रह है, अष्टम भाव अच्छा नहीं माना जाता, इसीलिए यहाँ पर बैठकर गुरु वो रिजल्ट नहीं दे पाएंगे जैसे गुरु आपको दे सकते थे। यानी आपके पराक्रम थोड़ा सा क्षीण होता हुआ दिखाई देगा। इस समय डेफिनेटली आपको अपने भाई बहनों से नहीं उलझना है। आपके शत्रु पक्ष में वृद्धि हो सकती है, परंतु शत्रु आपसे परास्त जरूर होंगे, क्योंकि सिक्स्थ हाउस में राहु बैठे हैं जो कि वहां पर बैठकर शत्रुओं को परास्त करते हैं। शत्रु उत्पन्न भी अधिक होंगे और परास्त भी अधिक होंगे। इस समय कोई भी कार्य आप जल्दबाजी में करने से बचेंगे। अचानक धन लाभ जरूर मिलेगा। ननियाल पक्ष से भी आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होगा, परंतु इस समय गलत आदतें आपके जीवन में आप अपनाएं तो आपको उससे परहेज कर लेना चाहिए, क्योंकि ये आदतें आपके लिए बहुत नुकसानदायक साबित हो सकती है। रुपए पैसों से संबंधित कार्यों को किसी और पर न डालें, खुद खड़े रहकर ऐसे कार्यों को पूरा करें। अब आते हैं आपके सुख स्थान और पंचम भाव पर। आपकी सुखेश और पंचमेश है शनि। शनि यहाँ पंचम भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। आपकी कुंडली के लिए योग कारक ग्रह भी हैं। यहाँ पर शनि का योग कारक ग्रह होकर आपके पंचम भाव में स्वग्रही हो जाना शनि के रिजल्ट को और अच्छा और बेहतर बनाएगा। इस समय आप योजनाबद्ध तरीके से जो भी कार्य करेंगे उसका बहुत अच्छा लाभ आप प्राप्त करेंगे।
कोई भी कार्य आपका जल्दबाजी में नहीं होगा। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आपको इस समय धैर्य बनाए रखना है। आपके जीवन में कुछ बड़ी उपलब्धियां आप इस माह हासिल करेंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए तो ये समय बहुत ही अच्छा है। अब आते हैं आपके नाइन्थ और ट्वेल्थ हाउस पर, यानी भाग्य स्थान और खर्च स्थान पर। आपके भाग्येश और खर्च स्थान के स्वामी हैं बुध। बुध जो कि अब तक वक्री अवस्था में थे, चार सितंबर को वे मार्गी होकर आपके लाभ भाव में बैठेंगे और तेईस सितंबर तक यहीं रहेंगे। उसके बाद बुध की स्थिति और भी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि तेईस सितंबर को वे आपके ट्वेल्थ हाउस में उच्च के होकर विराजमान होंगे। यहाँ पर बुध की स्थिति चार सितंबर से बेटर होगी। बुध सूर्य के साथ बुधादित्य योग भी बनाएंगे। बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, भाग्य आपका साथ देगा। अधूरे पड़े हुए कार्य फटाफट से होंगे और कुछ रिस्की, कुछ हटके कार्यों में आप अपना मन लगाएंगे, जिससे आप अपना ही नहीं अपने देश का, समाज का, लोगों का कल्याण करेंगे और इससे आपके सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। इस समय बुद्धि और युक्ति का उपयोग कर आप अपने अधूरे पड़े हुए कार्यों को पूरा कर लेंगे। नए कार्यों की शुरुआत भी कर पाएंगे। कोई नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए ये समय बहुत ही अनुकूल है। और अगर आप सितंबर माह के तेईस तारीख के बाद अगर करते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत ही शानदार परिणाम मिलने वाले हैं। यहाँ पर बुध आपके काम में आपको रफ्तार तो देंगे, साथ में जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश खत्म हो जाएगी। आईटी सेक्टर की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स के लिए ये समय बहुत ही अच्छा और इस समय बड़ी सफलता का रहेगा। खर्चों में कमी आ जाएगी। हालांकि तेईस अगस्त तक थोड़े से अनर्गल खर्चे जरूर होंगे, परंतु तेईस अगस्त के बाद आप अपने खर्चों की भरपाई कर लेंगे। अधिकारी प्रसन्नचित नजर आएंगे। इस समय आप जितना ईमानदारी से अपने कार्यों को करेंगे और किसी की बातों में भ्रमित नहीं होंगे तो डेफिनेटली आपको सफलता दुगनी मिलेगी। अब आते हैं आपके कर्म भाव पर। आपके कर्म भाव के स्वामी है चंद्रमा, जिस पर राहु की पंचम दृष्टि पड़ रही है। यहाँ पर राहु की पंचम दृष्टि का शिकार ये टेंथ हाउस हो रहा है, इसीलिए आपको किसी के बातों में नहीं आना है, किसी के भ्रमजाल में नहीं आना है, गलत डिसीजन लेने से बचना है। इस समय ना ओवर कॉन्फिडेंट होना है, ना ही कंफ्यूज होना है। बस इस बात का ध्यान रखें, बहुत बैलेंस होकर चलें। चार लोगों से सलाह लेकर कोई भी नया कार्य करें, अपने अधिकारियों की बात को मानें, उनकी निंदा न करें।
अब आते हैं आपके लाभ भाव पर। लाभ भाव के स्वामी है सूर्य, जो कि 16 सितंबर तक आपके लाभ भाव में स्वग्रही रहेंगे। उसके पश्चात आपके खर्च भाव में बैठकर खर्चों को जलाएंगे। यानी अगर मैं लाभ भाव की, लाभेश की बात करूं तो सूर्य के रिजल्ट पूरे माह बहुत ही अच्छे मिलने वाले हैं। यहाँ पर सूर्य 16 अगस्त तक इलेक्ट्रॉनिक के फील्ड से जुड़े हुए युवक युवतियों को बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। खासकर अगर आप ऐसा कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उस बिजनेस में आप बहुत अच्छी ग्रोथ करेंगे। और उसके बाद अगर आप फार्मेसी का, मेडिकल का कुछ काम कर रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। अगर आपका खुद का कोई क्लिनिक या हॉस्पिटल है तो उसमें उत्तम लाभ आप प्राप्त करेंगे, उसका वर्चस्व बढ़ेगा, उसकी एक ब्रांडिंग बढ़ती हुई दिखाई देगी। यानी आप अपने क्लिनिक और हॉस्पिटल की एक साख बना लेंगे। डॉक्टर्स के लिए ये समय जबरदस्त रहने वाला है, फायदेमंद और अच्छे लाभ का रहेगा। यानी ओवरऑल अगर मैं कहूं तो तुला राशि वालों के लिए ये माह बहुत ही अच्छा रहेगा। अब आते हैं व्रत और त्योहारों के हिसाब से उपायों पर, क्योंकि इस महीने भी बहुत सारे व्रत और त्योहार हैं, इसीलिए लंबे समय से अगर किसी परेशानी से, समस्या से परेशान है तो गणेश चतुर्थी के दिन हाथी को हरा चारा खिलाएं, गणेश जी के मंदिर में जाकर उनसे प्रार्थना करें। हरा चारा खिलाने से आपकी सभी परेशानियों का अंत होगा। हरतालिका तीज के दिन सबसे पहले माता पार्वती और शिव जी की पूजा आराधना करें। इसके बाद 11 नव विवाहित स्त्रियों को सुहाग की पिटारी भेंट करें। ध्यान रखें कि इस पिटारी में 16 श्रृंगार होना चाहिए। अनंत चतुर्दशी के दिन सूर्यास्त से पहले भगवान विष्णु को खीर का भोग लगाएं। खीर में तुलसी दल जरूर रखें, इस भोग से भगवान जल्द प्रसन्न होंगे। तो ये कुछ उपाय हैं जो कि आपके इस माह को और भी अधिक सफलतादायक बना सकते हैं। और इन दिनों पर जब भी हम विशेष दिनों पर उपाय करते हैं तो उनका हमें विशेष फल भी प्राप्त होता है। पर अगर आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका दिखाकर अपने प्रश्नों के उत्तर जानकर, अपने भविष्य से संबंधित क्वेश्चंस के उत्तर प्राप्त कर, अपनी वर्तमान की समस्याओं का हल प्राप्त कर, सही रेमेडीज के द्वारा अपने भविष्य को संवारना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप करके आप संपर्क भी कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरु माँ Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, माँ बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।